Hi everyone, welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। हमारा नाम है कविता सिंह और आज हम बात करने वाले हैं, ये video खासकर महिलाओं के लिए बहुत ही ज़्यादा इन्फो मतलब इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो video को अगर कोई लेडीज़ देख रही है तो पूरा देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। साथ ही साथ जो भी हमारे चैनल पर न्यू सब्सक्राइबर आए हैं वो ज्वाइन कर लें एंड सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें इस टाइप के और video देखने के लिए। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। देखो आज का हमारा जो video है वो महिलाओं के लिए है स्पेशली। काफ़ी ऐसी महिलाएँ होती हैं जो कि फ़िज़िकल होने के बाद, इंटरकोर्स करने के बाद वॉशरूम नहीं जाती हैं, यूरिन पास नहीं करती हैं, वो सो जाती हैं। तो देखो अगर आप इंटरकोर्स करने के बाद यूरिन पास नहीं करती हैं तो इससे आपको बहुत ही ज़्यादा खतरा हो सकता है, जो कि आपके आने वाले समय में बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। तो देखो जब भी आप फिज़िकल होते हो ना तो यूरिन पास करना बहुत ज़रूरी होता है, वो भी आधे घंटे के अंदर, तीस मिनट के अंदर। अगर आप ज़्यादा देर तक अपने आप को ऐसे ही रखते हो फिज़िकल होने के बाद तो देखो आपको बहुत सारी ऐसा बहुत सारे ऐसे इन्फेक्शन है जो आपको हो सकता है, यूटीआई हो सकता है, आपके योनि में, वेजाइना में काफ़ी ज़्यादा इन्फेक्शन हो सकता है, क्योंकि जो यूरिन मार्ग होता है ना वो काफ़ी ज़्यादा छोटा होता है। उसमें क्या होता है, जो बैक्टीरिया है, जो पुरुष पुरुष के जो जो यूरिन होते हैं उसमें जो बैक्टीरिया होते हैं वो उस मार्ग से अंदर चला जाता है और वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इन्फेक्शन होने का ख़तरा होता है। तो हमेशा आप ये कोशिश कीजिए जब भी आप फिज़िकल होते हैं ना तो तीस मिनट के अंदर या फिर तुरंत जाके आप यूरिन पास कर लीजिए, तो आप इन सभी प्रॉब्लम से बच जाओगे। और देन अपने प्राइवेट पार्ट को क्लीन कर लीजिए, थोड़ा सा पानी लीजिए और वहाँ से वॉश कर लीजिए। केवल वहाँ पे केमिकल चीज़ों का यूज़ नहीं करना है आपको, केवल नॉर्मल वाटर से साफ़ करना है। अगर आप फिज़िकल होने के बाद यूरिन पास नहीं करते हो ना तो देखो आपको बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो सकता है, यूरिन इन्फेक्शन हो सकता है। तो इन सबसे बचने के लिए आपको इंटरकोर्स करने के बाद तुरंत ही यूरिन पास कर लेना चाहिए। अब क्वेश्चन आता है क्या पुरुषों को भी इंटरकोर्स करने के बाद यूरिन पास कर लेना चाहिए? तो हाँ, उनको भी यूरिन पास कर लेना चाहिए। वैसे उनको खास कोई प्रभाव नहीं होता है, क्योंकि महिलाओं की अपेक्षा जो पुरुषों का जो मूत्र मार्ग होता है वो काफ़ी ज़्यादा लंबा होता है। तो ठीक है, तो इसमें क्या होता है, वो अगर यूरिन पास नहीं भी करते हैं तो उनको इन्फेक्शन का चांस ना के बराबर होता है। तो केवल ये महिलाओं के लिए है, क्योंकि महिलाओं का जो मूत्र मार्ग होता है काफ़ी छोटा होता है, तो यहाँ पे बैक्टीरिया बहुत ही जल्दी अंदर चला जाता है, जिससे आपको इन्फेक्शन हो सकता है हो सकता है। और इन्फेक्शन जैसे होता है ना तो इस टाइम पे इन्फेक्शन आपका होगा ना तो उस टाइम पे काफ़ी ज़्यादा रैशेस देखने को मिलेगा, जलन होगा, खुजली होगा। और अगर आप उस पर ध्यान नहीं देते हो, डॉक्टर से डॉक्टर से नहीं मिलते हो तो बहुत ही ज़्यादा बढ़ सकता है। फिर आप फिज़िकल होने समय भी आपको दर्द होगा और आपको बैठने उठने यूरिन पास करने में भी काफ़ी ज़्यादा जलन होगा। तो ऐसे कंडीशन में फिर आपको डॉक्टर के पास जाना पड़ सकता है। तो उससे पहले यही है कि आप सावधानी के साथ चीज़ों को कीजिए, क्योंकि जैसे जो कि सेक्स है ना वो डॉक्टर बताते हैं कि आपके हेल्थ के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। लेकिन अगर आप लापरवाही करते हो फिज़िकल होने के बाद है ना? जैसे ठंड का मौसम अभी चल रहा है तो काफ़ी ऐसी लेडीज़ें होती हैं जो यूरिन पास करने नहीं जाती हैं, फिजिकल होने के बाद वो सोचती हैं कि सो जाएँ, बट ऐसा करने से आपको बहुत ही ज़्यादा खतरा हो सकता है। तो इन सब गलतियों को ना करें और अपने आप पे ध्यान दें, अपनी सेहत पे ध्यान दें। आई होप हमारी बातें समझ में आ रही होगी, ये information अच्छा लगा होगा। मिलते हैं ऐसी कुछ और video के साथ, कुछ और information के साथ। ओके।